में जंगल राज कायम है। इसी जंगल राज में अभी 15 तारिक को मनिश गुप्ता जी के हत्या होती है। मनिश प्रजापती की हत्या होती है और उस हत्या एक प्रजापती इंडवेलबाद में पूरे समाज के लोगों के हत्या हो रहे हैं और समाज इसमें दो तरह की निति अपना रहे हैं अभी मनिस गुप्ता जी के हत्या होती है, आधरणी एकलिस सिंग्यादव जी बीस लाख रुपे का नुदान उनको देते हैं, और आधरणी उक्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी चालिस लाख रुपे और उनकी पत्नी को सेकंड ग्रेड की नोकरी देते हैं, लेकिन यही प्रजापकी समाज और कुषवाद समाज की बेटिक डाली तुषवाद के साथ भ्यात्या होती हैं, लेकिन नहीं मिलता है, इसी के लिएक हम लोग देश के एक संवैधानी तरीके से गोरक पूर्शियागर आप मुख्यमंत्री बने हैं, तो आप समाज के साथ समान बहवार करिया, कानून सबके लिए बराबर सम्विदान हमें समानता का अधिकार देता है, तो किसी की हत्या होती है, तो आप उसको 50 लाग रुपे उसको नोगरी देते हो, अगर यह प्रजापती पाल कहां, लोहार, माली, नाई, दोभी, बारी, बिन, मला, नड, मुजर, बारी, ब परिवार में, और उनके परिवार को 50 लाग रुपे का मदान दे, इसी प्रकार से, बिगत 13 अगस्त जुलाई को, कैनिया कुमार प्रजापती की भैत्या होती ही बनार्स में, लेकिन यह सरकार हम लोग को जबर जस्ती अरेश्ट करके बंद कर देती है, प्रजापती बेटे को कुछ देने का काम नहीं करती हूँ, आभी हम लोग का डिमांड था, पचास लाग रुपा और उसकी पत्नी को नो करी, लेकिन नहीं मिला, समाज के मंत्री है, हाँ, दरसल देखिए, दो तरह के नेता होती, एक लीडर और एक लूडर, तो हमारे समाज की जो मंत्री बने ह है, उनको प्रजापती महा सम्मेलन में रूची है, लेकिन प्रजापती के बेटे को उसकी इस्तधार बनाने की, उसकी जो